जब लगी हो जोरों की भूख और घर में कोई सब्जी ना हो या फिर समझ में ना आ रहा हो क्या बनाए, तो ये रेसिपी आप ही के लिए है। एक बार मेरे अंदाज में बना करके तो देखिए, चार रोटियां भी कम पड़ेंगी। तो चलिए भाई शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने दस रुपये वाला अमूल का दही ले लिया है और इस दही को हम सारा दही डाल देंगे मिक्सी के जार में। तो फ्रेंड्स, मैं किसी ब्रांड की प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, सिर्फ जो मैं यूज़ करती हूँ वही बता रही हूँ। साथ ही में मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और मिक्सी में इसे चला लिया, यानी हमें इसे स्मूथ कर लेना है क्योंकि दही में काफ़ी लम्स होते हैं ना, यानी थक्के टाइप के, तो उन्हें हमें स्मूथ कर लेना है। तो चलिए सारा दही हम निकाल लेंगे और एक तिहाई कप, यानी जितना हमने दही पीसा है उसका थर्ड पार्ट हम जार में ही छोड़ देंगे। तो चलिए फटाफट से अब हमने क्या किया है, इसी में हमने ले लिया है एक कटोरी बेसन। तो फ्रेंड्स, ये रेगुलर वाला बेसन है जिससे हम लोग पकौड़े वगैरह बनाते हैं। तो चलिए एक कटोरी मैंने बेसन लिया है, साथ में इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, इससे कलर अच्छा आएगा। और साथ ही में हम डाल देंगे इसमें हींग। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे नमक वगैरह भी कुछ भी ऐड नहीं कर रही हूँ, आप चाहें तो ऐड कर दीजिएगा। तो चलिए थोड़ा पानी डाल देंगे। तो अभी यहाँ पे मैंने पानी थोड़ा डाला है, फिर हम देखेंगे कितना पानी हमें लगेगा। तो चलिए हमने इसे मिक्सी में दोबारा से चला लिया है। इस तरीके से चलाने से जो हमारा बैटर है ये इस तरीके का बन करके तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, बीच में मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया था क्योंकि हमने जो थोड़ा पानी डाला था ना तो उससे बेसन काफ़ी गाढ़ा था। तो बस इस तरीके से हमें फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का ये बना करके तैयार करना है, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। तो चलिए अब यहाँ पे जो दही हमने फेंट करके रखी थी यानी मिक्सी में चलाई थी, इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, साथ में एक चम्मच मैंने यहाँ पे जो है रेड चिली पाउडर ली है, आधा चम्मच के करीब गरम मसाला और थोड़ी सी कस्तूरी मेथी, इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। चलिए अब यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे मैगी मसाला, जो कि हमारी इस रेसिपी में चार चांद लगा देगा। अगर आपको मैगी मसाला नहीं पसंद हो तो छोला मसाला ऐड कर सकते हैं, उससे भी टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, वैसे तो हमने यहाँ पे हल्दी मिर्चा धनिया ऐड किया था, गरम मसाला, कस्तूरी मेथी, लेकिन थोड़ा सा मैं इसको बढ़िया फ्लेवर देना चाहती थी तो इसीलिए मैंने यहाँ पे जो है मैगी मसाला ऐड किया है। और साथ ही में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिएगा और इस मसाले को बढ़िया से फेंट लेंगे। तो कोई भी इसमें लम्स वगैरह यानी जो मसाले की जो गांठें होती हैं ना वो नहीं होनी चाहिए, एकदम स्मूथ इस तरीके का हमारा ये हो जाना चाहिए। तो दही मसाला हमारा तैयार है। चलिए फटाफट से करते हैं आगे की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है। पैन में सबसे पहले तेल, और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब यहाँ पे हम इसमें जीरा डाल देंगे। जीरे को बढ़िया से क्रैकल होने देंगे।
फ्रेंड्स, यहाँ पे जीरा ज़रूर डालिएगा, इसका फ्लेवर इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए, जब जीरा अच्छे से सौते हो जाएगा तब यहाँ पे हम डालेंगे प्याज। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे प्याज का ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ। दो मीडियम साइज़ के प्याज मैंने लिए हैं, उनको मैंने इस तरीके से कट किया है और अब हम इसको बढ़िया से चलाते हुए भूनेंगे। फ्रेंड्स, प्याज का जो टेस्ट आता है ना, वो इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा लगता है, तो थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे तो क्वांटिटी भी ज़्यादा हो जाएगी और टेस्ट भी बढ़िया आएगा। तो चलिए, प्याज हमारा हल्का सुनहरा हो गया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए फटाफट से अब हम आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं टमाटर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे टमाटर मैंने एक ही लिया है क्योंकि टमाटर बहुत महंगा है, तो हो सके तो आप अगर नहीं डालना चाहते हैं तो यहाँ पे हमने इस रेसिपी में दही का यूज़ किया है, आप टमाटर स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए भाई, यहाँ पे हमने टमाटर भी ऐड करा है और टमाटर को हम एक दो सेकंड के लिए अच्छे से भून लेंगे। तो लीजिए, हमने टमाटर और प्याज सभी चीज़ों को बढ़िया से भून लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपना दही वाला मसाला, जो कि दही में मैग्नेट हो रहा था। तो चलिए फटाफट से हम इस मसाले को ऐड कर देते हैं। बहुत ही टेस्टी फ्रेंड्स ये रेसिपी बन करके तैयार होती है, यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगी। चलिए उस कटोरी को क्लीन करते हुए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अब हम मसाले को अच्छे से चला लेंगे, क्योंकि दही होता है ना, तो दही को चलाना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो दही फट सकता है। तो बस कुछ भी नहीं करना है, कंटिन्यूसली चलाते हुए हमें मसाले को बढ़िया से भूनना है। तो कुछ ही मिनटों में आप देखेंगे मसाला अच्छे से भुन जाएगा और ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा, क्योंकि दही जो होता है ना, जैसे ही हम इसे डालेंगे ना तो ये थोड़ा सा लिक्विड ही सा हो जाता है, लेकिन जैसे जैसे हम इसे चलाएंगे ना तो वो इस कंसिस्टेंसी का हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है क्योंकि हमने इसमें अच्छे से मसाले भी डाले हैं और मैगी मसाले का फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आता है, तो बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। तो चलिए भाई, मसाला हमारा बढ़िया से भुन गया है और देख सकते हैं आप कितना बढ़िया ये लग भी रहा है। तो चलिए बस मसाले को हम इस तरीके से फैला लेंगे किनारों से छुड़ाते हुए। तो लीजिए, हमने इस तरीके से इसको अच्छे से बीचों में कर लिया है। और अब हम क्या करेंगे, जो हमने ये बैटर बना करके रखा था ना, बस इस तरीके से हम बैटर को डालेंगे। तो इसी तरीके से हम सारे बैटर को फैला देंगे मसाले के ऊपर। तो बस यहाँ पे हल्के हाथों से ही हमें पूरे मसाले के ऊपर इस तरीके से सारा बैटर डाल देना है। फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, आप देखेंगे तो आपको फ्रेंड बहुत अच्छी लगेगी। तो चलिए भाई, सारा बैटर हमने डाल दिया है। अब यहाँ पे हम इसे कर देंगे कवर, फ्लेम को कर देंगे मीडियम, लो भी मत कीजिएगा, हाई भी मत कीजिएगा, और इसे तीन से चार मिनट के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे पकने के लिए।
तो लीजिए भाई, तीन से चार मिनट हो गए हैं और ये देखिए फ्रेंड्स, बेसन जो है ना हमारा अच्छे से जम गया है, यानी पक गया है। जैसे पक जाता है ना तो ये इकट्ठा हो जाता है। तो देखिए इस तरीके से ये हमारा बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है, जम गया है। तो चलिए स्पैचुला की सहायता से हम इस तरीके से इसे जो है तोड़ेंगे, यानी हम इसे बढ़िया से इस तरीके से कर लेंगे तो इसके छोटे छोटे पीस हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, हम बना रहे हैं besan ki bhujiya, जो कि बहुत ही अच्छी लगती है। जैसे हम लोग पनीर की भुजिया बनाते हैं ना, बस उसी तरीके से हम besan ki bhujiya बना रहे हैं। तो बेसन को भी हमने तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पका लिया था और ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया हमारी भुजिया बन करके तैयार हुई है। तो चलिए एक आध सेकंड के लिए हमने इसे और अच्छे से भून लिया है। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगती है ये besan ki bhujiya. जब भी आपका मन हो या घर में कोई सब्जी ना हो, कुछ ना समझ आ रहा हो, तो ये besan ki bhujiya ज़रूर बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो आप या तो इसे इस तरीके से खा सकते हैं या फिर इसे थोड़ा सा रसीला कर सकते हैं। सफ़र वगैरह में जाएं तो इस तरीके से बनाइए, बहुत अच्छी लगेगी, ले जाने में भी आपको आसानी होगी। चलिए, मुझे तो थोड़ी सी ये रसीली पसंद है तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी मैंने ऐड किया है और अच्छे से इस पानी को हम मिक्स करेंगे। इसके बाद हमें थोड़ा पानी अगर लगेगा कि कम है तो मैं और डालूंगी, क्योंकि बेसन जो है ना पानी सोखता है। तो चलिए भाई, एक कटोरी के करीब मैंने यहाँ पे पानी पूरा ऐड कर दिया है और इसे हम बढ़िया से पका लेंगे, क्योंकि पानी हमने कच्चा डाला है ना तो इसे पकाना ज़रूरी है। ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक या दो मिनट के लिए ही हम इसे कवर करके पकाएंगे। बहुत ही टेस्टी फ्रेंड्स ये रेसिपी बनती है। जो भी तरीका आपको पसंद हो, जैसी खाना पसंद हो वैसे बना सकते हो। वाह, लुक एट दिस फ्रेंड्स, कितनी टेस्टी लग रही है देखने में ही ये। तो लग रही है ना फ्रेंड्स कितनी स्वादिष्ट। तो चलिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, पनीर की भुजिया भी इस बेसन की भुजिया के आगे आपको फीकी ही लगेगी। बहुत ही टेस्टी, नरम नरम, जब आप खाएंगे ना तो बहुत ही आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए भाई, बिना देरी किए कर लेते हैं सर्व। तो फ्रेंड्स, मेरे यहाँ आज बहुत बारिश हो रही थी तो इस वजह से मैं धनिया नहीं ला पाई, मेरे घर में थी भी नहीं तो मैंने धनिया नहीं डाली है। आप यहाँ पे हरा धनिया डालेंगे ना तो ये देखने में काफ़ी अच्छी लगी, क्योंकि पीले के साथ में ग्रीन टच इस सब्जी को बहुत ही बढ़िया दिखाएगा। लेकिन थी नहीं तो मैंने इसीलिए स्किप कर दी है। तो चलिए भाई, लीजिए हमारी ये besan ki bhujiya बन करके तैयार है। तो आई होप फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। मेरी मेहनत, मेरी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ भाई जाते जाते एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो मेरी मेहनत के लिए मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिए। Bye, take care.